So hey guys, option trading के दुनिया में आप सभी का स्वागत है। मैं आपको सिखाता हूं कि कैसे आप option trading as a beginner शुरू कर सकते हो। और प्रीवियस Video में मैंने आपको दिखाया था सौ रुपये से नौ सौ रुपये का प्रॉफिट करके। तो आज के इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको Option Trading शुरू करना है और Option Trading शुरू करने से पहले आपके पास क्या-क्या चीज़ें होना चाहिए। सो गाइस, Option Trading शुरू करने से पहले आपके पास होना चाहिए डीमेट अकाउंट। और डीमेट अकाउंट आप Groww एप्लीकेशन, अपस्टॉक, धन कहीं पे भी ओपन कर सकते हो, जहां आपको इजी लगे, जिसका भी इंटरफेस इजी लगे आप वहां पे अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर लो। और मुझे सबसे ज्यादा इजी Groww एप्लीकेशन के ऊपर लगता है, इसलिए देखो मैं Groww एप्लीकेशन के ऊपर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर लिया हूं। और Groww एप्लीकेशन का डीमेट अकाउंट ओपनिंग लिंक मैं Video डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमेट अकाउंट बहुत ही आसानी से ओपन कर सकते हो। जिन लोगों का Groww एप्लीकेशन के ऊपर डीमेट अकाउंट ओपन हो गया है वो इस Video को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। तो यहाँ पे हम Groww एप्लीकेशन को ओपन कर लिए हैं। Groww एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। Option Trading करने से पहले या फिर किसी भी स्टॉक्स को खरीदने से पहले आपको फंड ऐड करना होता है। तो फंड कैसे ऐड करना है, तो फंड ऐड करने के लिए आपको अपने प्रोफाइल पे जाना है। इस पे जाने के बाद यहाँ पे आपको देखो एक मिल जाएगा ऐड मनी का ऑप्शन। इस पे क्लिक करके आपको एनफ फंड ऐड कर लेना है, जैसे 2000 3000 जितना का भी आपको Option Trading बाई करना है या फिर किसी भी शेयर को बाई करना है। तो यहाँ पे सिंपली मैं 2000 ऐड कर लेता हूँ और मैं आपको Option Trading Live करके दिखाता हूं और पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल बताता हूं कि कैसे Option Trading करते हैं, कॉल क्या होता है, पुट क्या होता है, कॉल कब बाई करते हैं, पुट कब बाई करते हैं, सब कुछ बताऊंगा, स्ट्राइक प्राइस वगैरह सब कुछ बताऊंगा। तो यहाँ पे देखो मैं 2000 रुपये ऐड कर लेता हूँ सिंपली। और यहाँ से सबसे पहले तो यहाँ पे मैं अपना बैंक अकाउंट ऐड करके रखा हूँ, तो यहाँ से मैं सिंपली 2000 रुपये ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ से सिंपली मैं ऐड मनी पे क्लिक करूंगा। ऐड मनी पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मुझे सिंपली अपना पिन डालना है। तो यहाँ से देखो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है यहाँ पे मनी ऐड करना और यहाँ से पेमेंट सक्सेसफुल हो गया दो हज़ार रुपये का। अब मैं यहाँ पे डन करता हूँ, मेरा फंड ऐड हो गया। अब मुझे करना क्या है, यहाँ पे आ जाना है होम पेज पे और होम पेज पे आने के बाद थोड़ा सा नीचे जाना है। तो यहाँ से अभी आ रहा है, इसको हटाते हैं। तो यहाँ से थोड़ा सा नीचे जाने के बाद आपको F&O का एक ऑप्शन दिखता है। F&O मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शन, आपको इसी में अपना Option Trading करना है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे हमें दो ऑप्शन चेन देखने को मिलता है, एक निफ्टी 50 और एक बैंक निफ्टी। दोनों मैं आपको समझाऊंगा। और यहाँ से देखो निफ्टी 50 को पहले मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ से निफ्टी 50 में देश की 50 सबसे बड़ी कंपनियां होती हैं जिनका मार्केट कैपिटल सबसे ज़्यादा होता है और आप इसमें ट्रेड ले सकते हो। अगर आप बिगनर हो तो आप निफ्टी 50 में ही ट्रेड लो, आपके लिए सही रहेगा। और वहीं बैंक निफ्टी में देश के सभी बैंक्स होते हैं जिनमें आप ट्रेड ले सकते हो। तो यहाँ से मैं निफ्टी 50 को सिंपली ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद निफ्टी 50 को इसका ऑप्शन चेन ओपन हो जाता है यहाँ पे। तो यहाँ से मैं सबसे पहले तो निफ्टी 50 को ओपन करके दिखा दूं। तो यहाँ से देखो निफ्टी 50 का आज कितना प्राइस चल रहा है, यहाँ पे इक्कीस हज़ार छह सौ बासठ पॉइंट पे अभी निफ्टी फिफ्टी है। और यहाँ से देखो आज 0.2% का इसमें बढ़ोतरी हुआ है, यानी 0.2% ये बढ़ा है। और इसका आप ग्राफ भी ओपन करके देख सकते हो। यहाँ से देखो आज मार्केट यहाँ से चालू हुआ है और अभी मार्केट यहाँ पे है। अगर कोई मार्केट चालू होते ही यहाँ पे पैसा लगाया होता तो उसका तुरंत पैसा बढ़ा होता, फिर उसके बाद मार्केट नीचे आना शुरू हुआ है ऐसे करके। तो यहाँ से हम ऑप्शन चेन को एक बार ओपन करते हैं और यहाँ से मैं आपको ऑप्शन चेन समझा देता हूँ। ऊपर आपको कुछ डेट देखने को मिल जाते हैं जो कि इन प्रीमियम के एक्सपायरी डेट होते हैं। अगर मैं इस 11, देखो जनवरी 11 है, यहाँ पे जनवरी 11 पे क्लिक करके कोई भी प्रीमियम लेता हूँ तो ये 11 तारीख को एक्सपायर हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे जनवरी 18 करके लेता हूं तो ये 18 तारीख को एक्सपायर हो जाएगा, यानी कि मैं 18 तारीख तक होल्ड करके रख सकता हूं। और यहां पे आपको नीचे कॉल प्राइस और एक पुट प्राइस देखने को मिलता है, यानी कि कॉल प्राइस मैं आपको समझा दूं, जब लगे कि मार्केट ऊपर जाने वाला है तब आपको कॉल प्राइस का किसी भी प्रीमियम को लेना है। अगर जब लगे कि मार्केट यहाँ से नीचे आएगा तो आपको यहाँ पे पुट प्राइस के किसी भी प्रीमियम को लेना है। आप समझ गए होंगे। अब मैं आपको लाइव लेके दिखाता हूँ। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा एनालाइज करूँगा, क्योंकि देखो मार्केट कभी भी ऊपर जा सकता है, कभी भी नीचे आ सकता है, इसका कोई भी अनुमान नहीं लगा सकता है। तो यहाँ से मैं कोई भी लेके दिखाता हूँ कॉल या पुट। यहाँ से देखो मार्केट यहाँ से नीचे आया है, अब मुझे लग रहा है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा। तो बहुत सारे कैंडल स्टिक्स भी होते हैं जो कि मैं आपको आने वाले वीडियोज में समझाऊंगा। तो यहाँ से देखो अभी मार्केट यहाँ से और ऐसे मुझे लग रहा है कि यहाँ से ऊपर जाएगा। तो अब मैं किसी भी प्रीमियम को, कॉल वाले प्रीमियम को लूँगा और यहाँ से मैं ऑप्शन चेन पे जाता हूँ और यहाँ से देखो अभी मार्केट का स्पॉट प्राइस कितना चला, इक्कीस हज़ार छः सौ बासठ, और यहाँ पे घटता बढ़ता आपको दिख रहा होगा। और यहाँ से देखो ये सब स्ट्राइक प्राइस है और मैं किसी भी स्ट्राइक प्राइस को लेता हूँ। जैसे यहाँ पे देखो अभी आज कितना तारीख है, आज ही एक्सपायरी डेट है, इसलिए यहाँ पे इसका प्राइस बहुत कम देखने को मिलेगा। एक्सपायरी तक जाते जाते जो प्रीमियम होते हैं उनके प्राइस घटते जाते हैं। यहाँ पे देखो आपको तीन तीन रुपये में मिल रहे हैं, एक एक रुपये में मिल रहे हैं। और यहाँ से देखो एक्सपायर होते होते इनका प्राइस जीरो हो जाएगा या फिर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ से मैं किसी भी प्रीमियम को लेता हूँ, कॉल वाले प्रीमियम को। तो यहाँ से सिंपली देखो मैं दस वाला ले लेता हूँ कोई भी क्वांटिटी, और यहाँ से सिंपली मुझे बाई कर लेना है। और यहाँ से मैं क्वांटिटी एक, देखो एक लॉट में 50 क्वांटिटी होता है, अगर मैं यहाँ पे दो लॉट करूँगा तो यहाँ पे 100 क्वांटिटी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो दो लॉट हो गया 50 क्वांटिटी का, 100 क्वांटिटी हो गया। तो यहाँ से सिंपली मैं ले लेता हूँ कोई भी आ, यहाँ पे डेढ़ सौ लॉट या फिर सौ लॉट सिंपली मैं ले लेता हूँ। और यहाँ से आप यहाँ पे लिमिट भी लगा सकते हो। अभी देखो नौ रुपये दस रुपये पच्चीस पैसे चल रहा है, आप यहाँ पे लिमिट लगा दोगे नौ रुपये सत्तर पैसे, तो ये जैसे ही नौ रुपये सत्तर पैसे पे आएगा तो ये आपका प्राइस हिट हो जाएगा और ये ऑटोमेटिक बाई हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैं सिंपली मार्केट प्राइस पे लेता हूँ या फिर लिमिट थोड़ा सा नीचे लगाता हूँ मैं।
अभी दस तीस चल रहा है तो मैं यहाँ पे दस बीस पे लगा देता हूँ या दस पच्चीस पे लगा देता हूँ। तो देखो मैं दस पच्चीस पे सिंपली लगा दिया हूँ। जैसे ही दस पच्चीस पे आएगा तो ये यहाँ पे ऑटोमेटिक बाई हो जाएगा। तो यहाँ पे हम सौ क्वांटिटी लिए हैं, तो यहाँ से मैं डन करता हूँ और यहाँ से देखो मैं बैक करता हूँ। अब हमें कैसे देखना है कि हम लिए हैं वो कहाँ गया है, और यहाँ से देखो पोजीशन में जाना है आपको, यहाँ पे बैक करना है। तो किसी भी प्रीमियम को लेने के बाद वो ऑटोमेटिक यहाँ पे एक पोजीशन का ऑप्शन बन जाता है, वो पोजीशन में चला जाता है। तो यहाँ से मैं पोजीशन पे जाता हूँ और यहाँ से देखो हम कितने का लिए थे, दस रुपये पच्चीस पैसा का लिए थे और यहाँ पे ग्यारह रुपये चल रहा है। यहाँ पे हमें अस्सी रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, पचासी रुपये का। तो अभी हम थोड़ा सा होल्ड करेंगे, जैसे ही मुझे यहाँ पे इनफ प्रॉफिट होगा तो इसको हम एग्जिट कर देंगे, या फिर यहाँ पे हम सौ क्वांटिटी लिए हैं तो हम पचास क्वांटिटी को बेच देंगे और यहाँ पे पचास क्वांटिटी हम रिस्क लेंगे। तो अभी मैं आपको बताऊंगा रिस्क मैनेजमेंट, स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं और टारगेट प्राइस कैसे सेट करते हैं। तो अभी देखो सिर्फ चालीस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देखो घट रहा है। तो ये देखो आज ग्यारह तारीख है और आज इसका एक्सपायरी डेट भी है, या तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा या तो ये जीरो रुपये पे आके ख़त्म हो जाएगा। यानी कि हमारा जो एक हज़ार का लिए हम या तो डूब जाएगा या तो एक हज़ार का चार हज़ार या फिर पाँच हज़ार मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम अपना पैसा डूबने नहीं देंगे, हम अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं, तो इस पर आपको क्लिक करना है। देखो इस पर, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ से पोजीशन पे जाता हूँ, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से देखो add stop loss and target दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको देखो आपको स्टॉप लॉस लगाना है। आप कितने का लिए हो, दस रुपये, और आप चाहते हो कि सात रुपये पे आए तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाए, मुझे ज़्यादा यहाँ पे लॉस ना हो। तो यहाँ से मैं सिंपली सात रुपये लगा दूंगा और यहाँ से टारगेट मैं हिट कर दूंगा। यहाँ पे मैं सिंपली टारगेट पच्चीस रुपये का लगा देता हूँ कि ये पच्चीस रुपये पे जाए तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाए और मुझे प्रॉफिट मिल जाए। तो यहाँ से देखो मैं सिंपली सेल कर दूंगा। ये जैसे ही अपने टारगेट को हिट करेगा या फिर स्टॉप लॉस को हिट करेगा तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, हमारा जो भी प्रॉफिट या फिर लॉस रहेगा वो हो जाएगा। तो यहाँ से देखो अभी मैं स्टॉप लॉस लगा दिया हूँ और यहाँ से देखो ऑर्डर में आ गया ये। तो अभी हम जाते हैं पोजीशन पे और देखते हैं। अभी देखो हमें तीस रुपये का लॉस हो रहा है, अभी एक सौ दस रुपये का प्रॉफिट भी हो रहा था। हम चाहते तो यहाँ पे सिंपली एकदम छोटा सा अमाउंट लेके यहाँ पे निकल जाते। तो थोड़ा सा हम वेट करते हैं, फिर हम देखते हैं कि हमें प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है। अभी देखो टाइम हो रहा है ग्यारह बज के छप्पन मिनट। इसको हम दो बजे तक या फिर हम एक बजे तक इसको होल्ड करके देखते हैं प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है।
One hour later.
So guys अभी देखो हमें कितने का लॉस हो रहा है। अभी हमें लॉस हो रहा है तीन सौ साठ रुपए का लॉस हो रहा है। अभी देखो इसका प्राइस कितना चल रहा है, दस रुपये पच्चीस पैसे, दस रुपये तीस पैसे ऐसे चल रहा है। और हम कितने का लिए थे, दस रुपये का। अगर यहाँ पे हम स्टॉप लॉस नहीं लगाए होते तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट हो रहा होता बहुत ही आसानी से। यहाँ पे कम से कम तीस रुपये चालीस रुपये प्रॉफिट में ही होते, यहाँ पे हम इतना लॉस नहीं होते। तो यहाँ पे जब मैं स्टॉप लॉस आपको लगा के बता रहा था तो वहाँ पे मैं सात रुपये का स्टॉप लॉस लगा दिया था और यहाँ से सात रुपये पे ये हिट कर गया और यहाँ पे मैं तीन सौ साठ रुपये का लॉस हो रहा है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जैसे जैसे मार्केट क्लोज होने वाला है, जैसे जैसे एक्सपायरी डेट की तरफ बढ़ रहा है, वैसे वैसे यहाँ पे इसका प्राइस घट रहा है और एक घट के जीरो हो जाएगा। और यहाँ से मैं निफ्टी फिफ्टी दिखा दूँ आपको ओपन करके ऑप्शन चेन, तो यहाँ पे देखो पाँच रुपये, एक रुपये सत्तर पैसे, और यहाँ से जितना नीचे आप जाओगे तो यहाँ पे देखो बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्राइस घट गया है और इस सारे के सारे आज जीरो हो जाएंगे। और यहाँ से देखो पुट का प्राइस बढ़ा होगा, यहाँ से मैं ओपन करके दिखा दूँ तो यहाँ से देखो पुट वाले यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं उनका प्राइस यहाँ पे बढ़ा है। अगर यहाँ पे हम पुट पे बाई करते तो हमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो रहा होता। तो इस तरीके से आप कॉल पे या फिर पुट पे बाई कर सकते हो। जब आपको लगे कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा तो आप तुरंत कॉल का कोई भी प्रीमियम ले लो। अगर आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ पे है और यहाँ से नीचे आएगा तो आप तुरंत पुट का कोई भी ऑप्शन या फिर प्रीमियम ले सकते हो। तो यहाँ पे आज हमारा पाँच सौ पाँच रुपये का लॉस हुआ है। ये तो कुछ भी नहीं है, यहाँ पे लोगों का हज़ारों रुपए, लाखों रुपए डेली का लॉस होता है। सेबी के एक रिपोर्ट के हिसाब से यहाँ पे सिर्फ पंद्रह परसेंट लोगों का प्रॉफिट होता है और बाकी का पचासी परसेंट लोगों का लॉस ही होता है। अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे सच में आप पैसा कमाना चाहते हो तो पहले सीखो कि कैसे कॉल काम करता है, कैसे पुट काम करता है। यहाँ पे आज मेरा लॉस हुआ है, बाकी मैं आपको सौ सौ रुपये से एक एक हज़ार भी बना के दिखाया हूँ। मैं उन यूट्यूबरों की तरह नहीं हूं जो सिर्फ प्रॉफिट दिखाए और आपको सच्चाई ना बताए। मैं आपको सब कुछ दिखाता हूं, सच्चाई भी बताता हूं कि यहाँ पे देखो लॉस भी होता है और यहाँ से तो सिर्फ मेरा पाँच सौ पाँच ही लॉस हुआ है, बाकी यहाँ पे लोगों का सारा का सारा पैसा भी डूब जाता है। और मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, वहां पे मैं आपको कलर प्रेडिक्शन करवाता हूं और हंड्रेड परसेंट वहां से आप कमा सकते हो। शेयर मार्केट से वो बिल्कुल अलग है, आपको वहां पे कलर पे पैसे लगाना होता है और मैं आपको फुल वीडियो भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको जाके वॉच कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो मैं आपको चार से पांच बार विनिंग करवाता हूँ और मेरे मेन चैनल को तो जरूर से ज्वाइन कर लेना जिसका नाम हो जाता है Rahul K Tips। वहां पे कोई भी अपडेट आता है, अगर कोई भी न्यू एप्लीकेशन अर्निंग वाला आता है तो मैं वहां पे आपको अपडेट कर देता हूं। तो आपको वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, जय हिंद, वंदे मातरम।